राधि राधि जैसरे कृष्णा स्वाकताब कराता राने क्रोशे में तो आज बनाएंगे हम खाटो शाम बाबा के लिए यह सेम बागा बनाएंगे तो यह बागा मैंने 6 और 7 इंची बाबा के लिए बनाये हैं आप 8 इंची बाबा को भी पहना सकते हूं अगर आपको थोड़ बूत भी कम लगे तो आप यह मैंने इसके अंदर 9 राउंड बनाये हैं तो आप एक राउंड और बना लीजिए तो आठ इंची बाबा के लिए भी एकदम परफेक्ट आएगा तो यह बागा बनाने में बहुत ही आसान है और शाम बाबा को पहनाया हू बहुत ही जुन्दर लगता है तो इसके अंदर देखिए मानने यह तेन दिन कली बनाके यहां पर डिजाइन डाला है और शेम डिजाइन वैने बटके के अंदर भी डाला है तो अगर आपको मेरी वीडियो अची लगे तो लाइक से स्ब्सक्राइब करें वैल आइकन को प् सत्रा चैन बना लेंगे तीन चार पांच छे साथ आठ नो दैस ग्यारा बारा तेरा चाउदा पंदरा सोला और ये सत्रा सत्रा चैन बनाने के बाद हम तीन चैन और बनाएंगे एक दो तीन तीनो चैन को स्किप करेंगे दागा देंगे और चोथी चैन के ऊपर डबल क्रोश्या बनाएंगे तो एक हमारी स्टार्ट में तीन की चैन होगी एक डबल क्रोश्या दो होगी तीन की चैन को भी साथ में काउंट करेंगे तो सत्रा चैन के ऊपर अब हमें सत्रा वार डवल प्रोश्य बनाते जाना है हर चैन के उपर एक एक वार डवल प्रोश्य बनाएंगे और तीन की चैन को साथ में एकाउंट करेंगे तो टोटल अठारा हो जाएंगे तो चलिए इसे कंप्लेट कर लेते हैं तो देखिए मैंने यहां पर 17 चैन के उपर 17 बार डूल क्रोश्य अबनाके से कम्प्लेट कर ली है तो टोटल हमारे पास एक दीन की चैन को साथ में काउंट करेंगे तो उठा रहा हो जाएंगे तो अब दीन की चैन लेंगे और इधर पढ़त लेंगे आप देखिए जहां पर तीन की चैन बनाई है यहां पर नहीं बनाएंगे नेक्स्ट के अंदर हम दो बार डूल क्रोश्य अबनाएंगे एक बनाया सेम स्टिच के अंदर एक बार और बना देंगे दो हो गए फिर एक बनाया फिर दो बनाया फिर एक बनाएंगे फिर नेक्स्ट अंदर स्टिच के ऊपर दो बार बनाएंगे एक बनाया सेम स्टिच पर एक पर और बनाया स्टार्ट में एक बनाया फिर दो बनाया फिर एक बनाया फिर दो बनाया फिर दो बनाया फिर दो बनाया इस तरह से कंप्लिट कर लेंगे तो देखिए दूसरी डो कम्प्लीट हो गई है तीसे स्टार्ट में देखिए मैंने यहां पर एक बनाया है फिर दो बनाया है फिर एक बनाया है फिर दो बनाया है तो लास्ट में देखिए यहां पर लास्ट में मैंने दो बनाया है एक स्टिच के उपर वो स्टार्ट में एक तो अब देखिए हमें यहां पर तीन की चैन पनाएंगी और इधर पल्ट लेंगे पल्टने के बाद है यहां पर दो स्टीच है तो हम यहां पर पहला वाला स्टीच है उसको इस तरह से फ्रंट कोश्ट बनातेंगे साइड वाले को एक बार बनाएंगे एक हमारी तीन की चैन हो गई दों गई नेक्स्ट हमारी पास एक डबल क्रोश्य है तो एक डबल क्रोश्य के प्रिम हो गए फिर हम देखी यहां पर 2 एक स्टीच के अंदर मैंने 2 डवल क्रोशे हो बनाए है तो इसको हम फरंट कोष्ट बनाएंगे इसा तरह तरह से क्लोश्या हुप डालेंगे और फरंट डवल क्रोशे अगई पेदा हैंगे आप है फिर इस तरह से फ्रेंटे डबल क्रोशे भना देंगे एक यहां पर एक बढ़ाऎंगे यह सेंस पर एक और बनाया प्र से इस घ्लख करें ऑड़ेंगे तो आप में आपर सेचिंद या बनाएंगे एदर फटेलेंगी यह हमारी पिछे से हमें do back post बनाना है पीछे पार बनाया ऍूटेश के उपर एक बाइप बनादेंगी अब देखिए यहां पर मैंने सही साइड से इंक्रीज किया था एक के उपर दो बनाए थे अब रोंग साइड से हमें दो के उपर दो ही डबल कुर्श्या बराने हैं एक बनाया रोंग साइड से हमें इंक्रीज ते से थी तुझ करेंगे तो रोंग साइड सी मैंने दो के उपर दो बना दिया और हपेस सबॉइच कुछ भी समयifier में अब हमें बैप हो पोस्ट बनांता है साइड से लग डान पोस्ट बना एक बना करना यूशार कि यहां पर त्रेस को थोड़ा लंबा बना के त्यार किया है तो इसके अंदर बनाई है 8 रौड − पीर एक के उपर, दो बनाई później से लोगस सैड़, यहां पर देखिए, दो के उपर दो बनाई है मानने दो डौट dos by कृसे अबनाई है फिर रोंग साइड से तीन के उपर तीन बनाए हैं यह दिखिए अलग लग दिख रहे हैं एक दो और यह तीन अलग लग दिखते हैं तीनों फिर तीन के उपर मैंने यहां पर सही साइड से चार डबल क्रोश्य अपनाए हैं यह दिखिए यहां से यहां पर चार बनाई फिर रोंग साइड से मैंने चार के उपर यहां पर चार के उपर चार बनाई फिर सही साइड से यहां पर मैंने पांच के उपर पांच बनाई है एक स्टेज के अंदर दो बनाई और तीन मैंने यहां पर अलग-अलग बनाई है तो अब हो देखिए हमें क्या करना है यहां पर सही साइट से स्टार्ट करेंगे यहां से तीन की चैन के अंदर प्रोचे हुप डालेंगे यहां पर एक चैन लेंगे और स्लिप स्टिच से जोइन करेंगे अब हमें यहां पर दो चैन बनाने हैं दो चैन बनाने के बाद सेम स्टिच के अंदर हमें डबल क्रोशिय बनाना है यहां पर दो डबल क्रोशिय बनाया फिर हमें पांच चैन लेनी है सेंटर में दो तीन चार पांच पांच चैन बनाई वोगे शेम स्टीच के अंदर यहां हम हम दो बार ब्दोब्ल को इनलाएंगे एक बनाया सेम स्टीच में एक और बना देंगे दो बार ब्दोब्ल को इनलाएं अब हमकी यहां से एक और दो- üzब या येहां से डबल बनानाा एक बनाया सेयम प्स्टिच में एक ब़ल्ड और और बनाते कि दो हो गएं फिर पाट पॉस्ट झ हाल वड़ल बनाते कि दो कि इस तरह से हम यह बत्ती बना के कंप्लीट करनी है तो देखिए मैंने यहां पर इस पैटन को बना के कंप्लीट कर दिया है तीकि कि कि इस उन्दर लग रही है और यहां से धाके को एक चैन लेके काट कर देंगे और अब हम सही साइड से ही स्टार्ट करेंगे यहां से स्टार्ट करेंगे तो देखिए अगला वर्क हम यहां से से साइट से स्टार्ट करेंगे तो ग्रीन वूल से हम जो हमने यह एकली बनाई है इसके उपर हम यहां से स्टार्ट करेंगे जो मैंने यह पांस की चैन बनाई है गोल के अंदर यहां से स्लिप स्टिच से जोइन कर लिए इसको जोइन किया दागे को साथ में रखेंगे अब यहां पर हम डबल क्रोश्या बनाएंगे नेक्स्ट के अंदर एक बनाया दो डबल क्रोश्या बनाया तीन बनाया चार बार बनाया पुरी पांच बार बनाया छे बार बनाया पुरी पांच बार बनाया इसे रागे को यहां से क्रोश्या उसे निकाल देंगे वह जो पहले में स्टार्ट में दीन की चैन बनाई है यहां पर क्रोश्या हुक को डालेंगे और इस तरह से पत्ती को यहां से फोर्ड करेंगे पत्ती बनाई तीन चायन बनाई फिर इसके इंदर पांच बार डबल पूर्ह बनाइंगे। कि एक बार बनाया है दो बार बनाया है थीज पिंग चार बनाया है ह। उरी यह य। पांच बार बना दिया है डागी को करणा का बत्ति को यहां से इस तरह से टो करेंगे तो यह पस्टिश की तरह बन जाएगे ढोल इन्जना पर दूlicht बनाएं और यह पांच बार बना दिया आइं निकार लें पछे से यह दो पर से चैन को इस तरह क्रोषय के इंदर आके इस तरह को एंदर कर देंगे वोरे को एक जैन के से लोक कर देंगे से आफ हमें क्या करना है सेंट में जो स्पेस की है येकर और धूड़ दूर्पल क्रोशिया के लिए स्फेस है इसके अंदर हम यहां पर को कि शीप स्टेच करेंगे लाइन गःप स्टेच किया है नेक्स्ट वाली पती के ऊपर सिंगल क्रोशिया करेंगे पहली यहां से फिर यहां पर डबल क्रोशिया बनाएंगे पांच बार एक बनाया दो डबल क्रोशिया हो गया तीन हो गया चार हो गया चार हो गया सूरी यहां पर हम लाbon करोश्या नगरेंगे सिद्धे डवल पुर्जय ही बनाएंगे यहां पर और सैकेंड़ पती के ओपर यहां पर हम डवल करोश्या मन गये सिधे एक बनाया, दो बार बनाया, तीन बार बनाया, चार बार बनाया, उर यह पांच बार बना दिया, लागे को निकाल दें क्रोशिया से, और यहां से दो चैन उठाएंगे, फर्स्ट चैन से डगल क्रोशिया से और इस तरह से पत्ती को यहां से फोल्ड करतेंगे, और एक चैन करेंगे , दो चैनोर , भी अशरी है पिर उसी तरह से पाँच डबल चोषय बनएंगे कूप再बना भी देसे तरगी देखांगे तो देखे मैंने यहां पर हम पर ही तीन तीन की पती बनाइई इस तरह से आपेहे हैं भी की दाग्यकों कुट करिंद मिद्यकर दिया है संठों एंट हम स्टार्ट बनाएंगे यह स्टार्ट पर जागी को सिंगल क्रोंशय एटाज करने जो सेव्म ४नाएंगे दो चेहन बनाने के बाद सेंटर के अंदर हम यहाँ पर छे डबल क्रोशिया बनाएंगे दो बनाया तीन बार बनाया चार बार बनाया पाँच बार बनाया और यह छे बार डबल क्रोशिया बनाया छे बार बनाने के बाद देखिए अब हमें क्या करना है तो देखे मैंने यहाँ पर 6 बार डबल क्रोश्या बनाया है अब हमें यहाँ पर एक सिंगल क्रोश्या कर देंगे सिंगल क्रोश्या किया नेक्स्ट वाली चैन के अंदर पहली सिंगल क्रोश्या करेंगे यहाँ पर फिर इसके अंदर हम डबल क्रोश्या बनाएंगे छै बार एक बनाया दो बनाया तीन बनाया चार बार बनाया पांच बार बनाया और ये छे बार डबल क्रोशिया बनाया फिर हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया करेंगे स्टार्ट में भी मैंने एक सिंगल क्रोशिया किया और लाश्ट के अंदर भी मैंने यहाँ पर सिंगल क्रोशिया किया तो दो होगे अब देखिए यह जो मैंने यहां पर स्पेस दीख रहा है यहां से इस पेस के अंदर यहां पर हम इस तरह से क्रोशिया हो को डालेंगे और यहां पर हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे इस तरह से फिर अपने वरक को यहां से फोल के अंदर से स्टार्ट करेंगे तो यहां पर पहले सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, फिर हम, पहले सिंगल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बनाया, दो बनाएंगे, तीन डबल क्रोशिया बनाया, चार डबल क्रोशिया बनाया, पांच डबल क्रोशिया बनाया, और ये छे डबल क्रोशिया बनाया, छे डबल क्रोशिया बनाने के बाद है, यहां पर सेम जगए हम एक सिंगल क्रोशिया करतेंगे, सिंगल क्रोशिया क्या नेक्स्ट पत्ति के नीचे सो तीन की चैन दीख रही है यहाँ पर पहले स्टार्ट में एक सिंगल क्रोशिया करेंगे फिट शे डबल क्रोशिया बना लेंगे तो चलिए मैं आपको यह इस तरह से कंप्लीट करके दिखाती हूं रखो तो देखे मैंने यहाँ पर यह पैटर्न बना के कंप्लीट कर दिया है देखे कितना सुंदर बागा बनाया है शाम बाबा के लिए और यहाँ से मैंने लोग करके धागे को कट कर दिया है तो अब हम शाम बाबा का पटका बनाएंगे पटka बनाने के लिए सबसे बहली यहांपर मैंने skip note लगाई है अब यहांपर हम 3 chain बना टेंगे दो chain हो गई और ये 3 chain हो गई अब हमें क्या करना है 3 chain और बनाएंगे हम डागा लेंगे 3 chain जो बनाई है मैंने उसे skip करेंगे और यहां से चोती चैन के अंदर हम डबल क्रोश्या बनाएंगे तो एक तीन की चैन हो गए इसे साथ में काउंट करेंगे एक डबल क्रोश्या हो गए, दो हो गए तीन हो गए और यह चार हो गए यह देखी चार डबल क्रोश्या बनाएंगे अब तीन चैन बनाएंगे और इधर पर लेंगे मैंने 4 चैन बना कि पट्टे बनाओंगी मैं अगर आपको ज़्यादा थोड़ी सी चोड़ी पसंद दे तो आप इसके अंदर ज़्यादा चैन बना लेजे 4 बना लेजे, 6 बना लेजे, 8 बना लेजे तो देखी मैंने तीन की चैन बनाई है तीन की चैन बनाने के बाद हम पिछे से इसको बैक पोस्ट बना देंगे ड्रेस के अंदर मैंने फ्रेंट पोस्ट और बैक पोस्ट बनाया है तो सेंवे से ही मैं पटके के अंदर डिजैन डालूँगी तो यहां पर मैं बैक पोस्ट बनाऊँगी पहले रोंग साइट से फिर हैं तीन की chain आ गे, तो तीन की chain के उपर हम डबल क्रोश बनाएंगे, एक बनाया, फिर तीन chain बनाएंगे तीन chain बनाई इधर पल्ट लेंगे, तो यह हमारी सेई side होगे, फिर हम क्या करेंगे सेई side से हम फ्रंट कोश्ट बनाएंगे सामने से 1 औरभ बनादिया दो ऊपिस्घा एक नेक्सट वाले स्टीच पर एक ओर बना दिया आःब देखिए ईल्लो, तुबधे नैक्स्ट के ऊपर हम ऐंकभर बना हिसी बनाएंगे 4 पुर बनाएंगे युषाल ने मैं यह पमएंगे। बनाता यहां तरहने इसे नहीं सिफने रहे हैं, फिर देखिए रिन की चैछे बनाई फिर हमाना है है यहां पर एक बना बैकपोस्ट माथेस नेक्स वाले सीजित डीज उप्तिस को यहां ऑप उट एक बना देंगे, दो पनाएंगे और very mund दिखं़ो, तो एन आना से और दो एक बट्टी बना के complete करती है तो इसके अंदर अगर आप राउंड देखें तो इसमें देखें मैंने एक, दो, एक, दो, एक और दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोड़े, पंद्रे, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, तो इसके अंदर मैंने 22 राउंड बना के यह पत्ती को त्यार किया है अब हमें इसके सेंटर में यहां पर देखें, यह जो मैंने डैस के अंदर फर्स्ट पत्ती बनाई है, यह से मुसी तरह से हमें पत्ती बनाने है तो दो हमारी जो फरेंट कोश्ट बनाई है इसके सेंटर के अंदर हमें यह पत्ती बना लेंगी यहां पर एक चैन लेंगे इस तरह से बना लेंगे अब हम तीन चैन बनाएंगे इसी स्टीच के अंदर हम डबल क्रोश्या बनाएंगे दो एक तीन की चैन होए डबल क्रोश्या हो गया अब हमें यहां पर पांच चैन लेंगे पांच चैन बनाने के बाद इसें स्टीच के अंदर हम यहां पर दो डबल क्रोश्या और बना लेंगे एक बनाया और यह दो बनाया एक चैनल लेकी यहां से धागे को कट कर देंगे अब देखिए इसके बाद हम यह जो मैंने तीन पति का पैटरन बनाया है इसके अंदर यह पति बनाएंगे हम तो इस तरह से क्रोशिया हूप में यहां पर चैन बनाएंगे हम स्टार्ट में तीन चैन बना लेंगे तीन चैन बनाएं और यहां पर पांच बार डबल कोशिया बनाएंगे तो सेम पैटरन बनाना है हमें कहीं भी कोई इसके अंदर बदलाव नहीं करना है सेम पैटरन बनेगा पांच डबल क्रोश्य बनाने के बाद लास्ट चैन के अंदर इस तरह से उसको फोरड कर लेंगे पत्ती को चैन को इस तरह से लोग करेंगे इसको फिल तीन चैन बनाएंगे सेम पत्ती के होल के अंदर पांच बार फिल डबल क्रोश्या करेंगे तो इस तरह से हमें ये तीन पत्ती बनानी है तो एक बना दी है मैं दो आपको बना के लिखा तो देखिए मैंने पटका बना के तयार कर दिया है देखिए कितना सुंदर पटका बना है सेम डिजाइन डाला है मैंने जैसा ड्रेस के अंदर डिजाइन डाला है सेम वैसा को वैस जाय स्रीशान